Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं भारतीय संविधान के तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चंस। सो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए, जिससे इसके आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसके साथ ही यदि आपने इससे पहले के तीस क्वेश्चन नहीं देखे हैं तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप वो वाला वीडियो भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इकतीसवां क्वेश्चन है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा था? आपके ऑप्शन है समानता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से मिलती है? आपके ऑप्शन है अनुच्छेद उन्नीस, अनुच्छेद इक्कीस, अनुच्छेद चौदह, अनुच्छेद सोलह। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका आंसर सही होता है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद उन्नीस, यानी कि प्रेस की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के अनुच्छेद उन्नीस में वर्णित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विधेयक सबसे पहले राज्यसभा में पेश नहीं किया जा सकता? आपके ऑप्शन है वित्त विधेयक, महाभियोग द्वारा राष्ट्रपति को हटाने से संबंधित विधेयक, राष्ट्रपति शासन के अधीन किसी राज्य को लाने का विधेयक, सर्वोच्च न्यायालय या राज्य न्यायपालिका के अधिकारों से संबंधित विधेयक। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, वित्त विधेयक। वित्त विधेयक सबसे पहले लोकसभा में ही पेश किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संशोधन द्वारा जोड़े गए थे? आपके ऑप्शन है चालीसवें संशोधन, बयालीसवें संशोधन, चवालीसवें संशोधन, पैंतालीसवें संशोधन। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है कि संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संशोधन द्वारा जोड़े गए हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवें संशोधन द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? आपके ऑप्शन है राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसदीय मामले का मंत्री, विरोधी दल का नेता। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, उपराष्ट्रपति। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष होता है उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्यों के अध्याय में शामिल है उन उदात्त आदर्शों को संजोने तथा अपनाने का कर्तव्य जिन्होंने हमारे स्वतंत्रता आंदोलन को प्रेरित किया, आम चुनाव में मत देने का कर्तव्य, लोगों में भ्रातृत्व भाव पैदा करने का कर्तव्य, उस राजनीतिक दल के साथ बने रहने का कर्तव्य जिसकी टिकट पर किसी ने चुनाव लड़ा हो। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से किसके शासनकाल के दौरान हटाया गया था? आपके ऑप्शन है इंदिरा गांधी सरकार, मोरारजी देसाई सरकार, नरसिम्हा राव सरकार, वाजपेयी सरकार। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number B, Morarji Desai सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित भागों में से किस एक में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका के पार्थक्य का प्रावधान है? तो इसमें आपका ऑप्शन होते हैं प्रस्तावना, मूल अधिकार, राज्य के नीति संबंधी निदेशक सिद्धांत, सातवीं तालिका। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति संबंधी निदेशक सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित भागों में से किस एक में न्यायपालिका तथा कार्यपालिका के पार्थक्य का प्रावधान है? तो इसमें अभी बताया गया आपका ऑप्शन सही होता है option number C. Next question है, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने की आशा की जाती है? तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, चौदह वर्ष तक की आयु तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा देने की आशा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस भाग में भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करने की बात कही गई है? आपके ऑप्शन है संविधान की प्रस्तावना, मौलिक अधिकार, राजनीति के निदेशक सिद्धांत, भारतीय संविधान के अनुसूची चार। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीति के निदेशक सिद्धांत के साथ भारतीय संविधान का कौन सा भाग संबंधित है? आपके ऑप्शन है भाग एक, भाग तीन, भाग चार, भाग पाँच। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, भाग चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया? तो सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया यह आपको बताना है। आपके ऑप्शन है जुलाई 2007, जून 2006, मार्च 2005, जून 2005। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है जून 2005। ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीति के निदेशक सिद्धांतों को निम्नलिखित में से किसमें से अपनाया गया है? यानी कि राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत किस देश के संविधान से लिए गए हैं? आपके ऑप्शन है ब्रिटिश संविधान, स्विस संविधान, यूएसए संविधान, आयरिश संविधान। इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, आयरिश संविधान, यानी कि आयरलैंड के संविधान से लिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे संविधान में निर्देशक सिद्धांत कानूनी न्यायालयों द्वारा परिवर्तनीय है, अर्ध परिवर्तनीय है, आंशिक रूप से अपरिवर्तनीय है, कानूनी अदालतों द्वारा अपरिवर्तनीय है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, कानूनी अदालतों द्वारा अपरिवर्तनीय है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के दल विहीन लोकतंत्र का प्रस्ताव सर्वप्रथम किसने प्रस्तुत किया? आपके ऑप्शन है जयप्रकाश नारायण, एम एन राय, महात्मा गांधी, विनोबा भावे। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number A, Jayaprakash Narayan. निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? आपके ऑप्शन है राज्यों के राज्यपाल, उच्च न्यायालयों के मुख्य एवं अन्य न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य एवं अन्य न्यायाधीश, उपराष्ट्रपति। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन द्वारा हो जाना चाहिए? आपके ऑप्शन है एक माह के भीतर, दो महीनों के भीतर, चार महीनों के भीतर, छः महीनों के भीतर। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, एक माह के भीतर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि आंग्ल भारतीय समुदाय को लोकसभा में पर्याप्त प्रतिनिधित्व न हो तो समुदाय के दो सदस्यों को नामित किया जा सकता है। प्रधानमंत्री द्वारा, राष्ट्रपति द्वारा, लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा, संसद के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा पर शामिल किया गया है? कर्ण सिंह समिति, कृपलानी समिति, स्वर्ण सिंह समिति, अशोक मेहता समिति। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, स्वर्ण सिंह समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति का नाम बताएँ जो निर्विरोध चुनाव जीते थे या जिन्हें निर्विरोध चुना गया था। आपके ऑप्शन है doctor Shankar Dayal Sharma, doctor Neelam Sanjiva Reddy, doctor Fakhruddin Ali Ahmed, doctor Zakir Hussain. तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number B, doctor Neelam Sanjiva Reddy. Next question है, वित्त आयोग के गठन का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? आपके ऑप्शन अनुच्छेद 280, अनुच्छेद 270, अनुच्छेद 380, अनुच्छेद 180। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 280। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? आपके ऑप्शन है लोकसभा अध्यक्ष, भारत का मुख्य न्यायाधीश, वायुसेना अध्यक्ष, थल सेना अध्यक्ष। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव के लिए नागरिक को कितनी आयु पूरी कर लेनी चाहिए? आपके ऑप्शन है पच्चीस वर्ष, तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष, अट्ठारह वर्ष। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, पैंतीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार हैं चार प्रकार के, दो प्रकार के, पाँच प्रकार के, तीन प्रकार के। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, तीन प्रकार के।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वित्तीय आपात स्थिति घोषित की जा सकती है अनुच्छेद 360 लागू करके, अनुच्छेद 361 लागू करके, अनुच्छेद 370 लागू करके, अनुच्छेद 371 लागू करके। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, अनुच्छेद 360 लागू करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई निम्न में से कितने न्यायाधीश करते हैं? आपके ऑप्शन है पाँच, दस, सात, नौ। तो संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई पाँच न्यायाधीश करते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संघ के राष्ट्रपति के पास वही संवैधानिक अधिकार हैं जो ब्रिटिश राजा के पास हैं, यूएसए के राष्ट्रपति के पास हैं, पाकिस्तान के राष्ट्रपति के पास हैं, फ्रांस के राष्ट्रपति के पास हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, ब्रिटिश राजा या रानी के पास हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के उच्चतम न्यायालय को प्राप्त है मूल अधिकार क्षेत्र, परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र, अपीली एवं परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र, मूल अपीली और परामर्शदायी अधिकार क्षेत्र। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है option number D. Next question है, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितनी अवधि के लिए लागू रहता है? तीन महीने के लिए, छः महीने के लिए, नौ महीने के लिए, अनिश्चित काल के लिए। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, छः महीने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, भारत का मुख्य न्यायाधीश, महान्यायवादी। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रपति। सो फ्रेंड्स, ये था भारत के संविधान से related most important thirty questions. Friends, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.